अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा कि गुजरात में आपके विधानसभा चुनाव हुए, भारतीय जनता पार्टी को भारी बहुमत मिला। एक सौ बयासी सीटें हैं गुजरात में विधानसभा सीटें, उसमें से भारतीय जनता पार्टी को आप देखेंगे कि एक सौ छप्पन सीटें मिली हैं और जिसमें आप देखते हैं कि बानवे सीटें बहुमत के लिए चाहिए होती हैं, तो भारी बहुमत है इनके पास। और गुजरात के चीफ मिनिस्टर यानी कि मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल को बनाया गया है और इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। तो आज हम लोग भूपेंद्र भाई पटेल के बारे में भी एक सामान्य जानकारी देखेंगे और मुख्यमंत्री पद के बारे में भी जानेंगे कि संविधान क्या कहता है इस पद के बारे में, कहाँ इसकी व्यवस्था की गई है, इसके काम क्या रहते हैं मुख्यमंत्री के, इसकी नियुक्ति किस तरह से होती है, इन सब पर हम लोग बात करेंगे। एक बार आप लोग गुजरात को देख लीजिए। देखिए हमारा प्यारा भारत है और इसमें आप देखेंगे कि गुजरात आप लोगों को देखना ही दे रहा है। गांधीनगर इसकी राजधानी है। एक मई 1960 में इसे राज्य बनाया गया था और आप देखेंगे कि विधानसभा में एक सौ बयासी सीटें हो गई, राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा में छब्बीस सीटें हैं। और यहाँ का क्षेत्रफल अगर आप देखें ना तो एक लाख छियानवे हजार चौबीस वर्ग किलोमीटर में आपका गुजरात फैला हुआ है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है, राज्यों में राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र से लगती है इसकी सीमा। कुछ और पिक्चर आप लोग देख लीजिए। ये आप देखिए अमित शाह साहब हैं, ये भूपेंद्र पट, भाई पटेल हैं, ये मोदी साहब हैं आप देखिए, और इनका परिवार है किनका, भूपेंद्र भाई पटेल का ये परिवार आप लोग देख रहे हैं। आप लोगों के मन में एक और सवाल आता होगा कि जो ये विधानसभा के चुनाव होते हैं, विधान परिषद के चुनाव होते हैं, राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के चुनाव होते हैं, इनकी देखरेख कौन करता है, कौन करवाता है ये चुनाव? तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग करवाता है। और ये संवैधानिक संस्था है, अनुच्छेद तीन सौ चौबीस के तहत इसकी स्थापना की बात कही गई है। पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में निर्वाचन आयोग की स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा। पहले हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे, ये आप लोग याद रखिएगा। अगर देखिए भूपेंद्र भाई पटेल के जन्म की अगर हम लोग बात करें तो भूपेंद्र भाई रजनीकांत पटेल इनका पूरा नाम है और इनका जन्म पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ बासठ को भारत के गुजरात राज्य के अहमदाबाद शहर के शिलाज एरिया में हुआ था। और भूपेंद्र पटेल की पत्नी का नाम हेतल पटेल है, इनके भाई का नाम केतल पटेल और इनके बेटे का नाम अनुज पटेल है। भूपेंद्र पटेल की बहू का नाम दिव्यांशी पटेल है। तो इनका ये पारिवारिक बैकग्राउंड हो गया।
अगर हम लोग भूपेंद्र भाई पटेल की शिक्षा की बात करें, एजुकेशन की बात करें, तो भूपेंद्र भाई पटेल ने सिविल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा की पढ़ाई की है और उन्होंने सिविल इंजीनियरिंग डिप्लोमा में डिप्लोमा की पढ़ाई पॉलिटेक्निक अहमदाबाद से पूरी की हुई है। तो आप कह सकते हैं कि पढ़े लिखे भी हैं। अगर हम लोग इनके राजनीतिक सफर की बात करें तो गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल उन्नीस सौ पंचानवे से उन्नीस सौ छियानवे तक मेमनगर मेमनगर नगर पालिका के अस्थायी सदस्य थे। इसके बाद 1999 से लेकर सन 2000 तक ये मेमनगर नगर पालिका के प्रेसिडेंट पद पर भी रहे हैं। और इन सभी कार्यों के बाद भूपेंद्र भाई पटेल ने 2008 से लेकर 2010 तक school board of Ahmedabad municipal corporation के वाइस चेयरमैन के पद पर नियुक्त किए गए और इन्होंने अपने पद पर नियुक्ति के बाद अपने काम को बाखूबी निभाया। और आप देखेंगे कि अमित शाह और मोदी का बड़ा करीबी माना जाता है इन्हें और इसीलिए कहते हैं कि इन्हें मुख्यमंत्री भी बनाया गया। इन सभी के बाद लगभग 2010 से लेकर 2015 तक भूपेंद्र पटेल के द्वारा थल तेज बाढ़ के प्रमुख काउंसलर के पद को भी सुशोभित इन्होंने किया है। और भूपेंद्र भाई पटेल ने इस पद पर रहकर अपना विशेष योगदान दिया और थल तेज बाढ़ के सभी सदस्यों को पूरी तरह से इन्होंने अनुशासन युक्त किया। फिर आप देखेंगे इसके बाद 2015 से लेकर 2017 तक अहमदाबाद अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के प्रमुख पद यानी कि चेयरमैन के पद पर ही रहे। इतना ही नहीं, इन्होंने एएमसी चेयरमैन के पद को भी सुशोभित किया है। इसके द्वारा इनके द्वारा संभाले गए सभी पदों में एक बात कॉमन मिली है कि इन्होंने अपनी सभी जिम्मेदारियों को बड़ी लगन और मेहनत के साथ निभाया है। और आप देखेंगे इन सभी के बाद 2017 में इनके द्वारा घाट लोधिया विधानसभा का एक चुनाव भी लड़ा था इन्होंने विधानसभा का। और घाट लोधिया विधानसभा से लड़े गए इस चुनाव में भूपेंद्र भाई पटेल ने महारत हासिल की थी और इसके बाद यह गुजरात के लेजिस्लेटिव असेंबली के प्रमुख मेंबर बने थे। यानी कि इन्होंने 2017 का गुजरात का विधानसभा चुनाव लड़ा और भारी बहुमत से जीता भी। और विधायक बनने के लिए आप देखिए, चुनाव लड़ने के लिए आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता के मतदाताओं के द्वारा होता है। जिनकी 18 साल उम्र हो चुकी होती है वो मतदाता सूची में जुड़ जाते हैं और वही लोग चुनाव करते हैं। 2017 में इस चुनाव में भूपेंद्र पटेल ने कांग्रेस के शशिकांत पटेल को लगभग एक लाख सत्तर हजार से भी अधिक वोटों से मात दी थी, यानी कि हराया था इन्हें। और आप देखेंगे 11 सितंबर 2021 को विजय रूपानी ने गुजरात के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया था। तो केंद्रीय पर्यवेक्षक नरेंद्र सिंह तोमर और प्रहलाद जोशी की अध्यक्षता में गांधीनगर में पार्टी विधानसभा की बैठक में 15 सितंबर 2021 को इन्हें पहली बार सर्वसम्मति से भाजपा विधानसभा के नेता और मुख्यमंत्री के रूप में चुना गया था। फिर आप देखिए इसके बाद 2022 में इलेक्शन होते हैं विधानसभा के और भूपेंद्र भाई पटेल ने एक लाख बानवे हजार रिकॉर्ड अंतर से जीत दर्ज की। और आप देखेंगे कि 12 दिसंबर 2022 को उन्होंने फिर से प्रदेश के मुख्यमंत्री का कार्यभार संभाला। तो अब गुजरात के मुख्यमंत्री हैं कौन? भूपेंद्र भाई पटेल। ये तो इनकी कहानी हो गई, इनकी एक शॉर्ट Biography हो गई। लेकिन मुख्यमंत्री पद का संविधान में कहाँ उल्लेख मिला है, इस मुख्यमंत्री का काम क्या होता है, इसकी नियुक्ति क्या होती है, ये भी हम लोग जान लेते हैं। तो अगर आप लोग संविधान का अनुच्छेद 164 पढ़े ना, तो इसमें कहा गया है, इसमें क्या कहा गया है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करेगा। अब आप लोगों को बता दूं कि अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वन लाइनर में यही क्वेश्चन आ जाता है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है, तो आप लोग लगा देंगे राज्यपाल। लेकिन राज्यपाल ऐसा नहीं कि जिसके पास बहुमत ना हो उसे ही मुख्यमंत्री बना दे। विधानसभा चुनाव में पार्टी के एक बहुमत प्राप्त नेता को राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया जाता है और राज्यपाल के पास नाममात्र का कार्यकारी अधिकार होता है, लेकिन वास्तविक कार्यकारी अधिकारी मुख्यमंत्री के पास होता है। जिस तरह से नाममात्र की शक्तियां राष्ट्रपति के पास होती है ना केंद्र में, मुख्यमंत्री वास्तविक शक्तियों का कर्ता धर्ता रहता है, उसी तरह राज्यपाल का हाल राज्यों में देखने को मिलता है। हालांकि राज्यपाल द्वारा प्राप्त विवेकाधीन शक्तियों द्वारा राज्य प्रशासन में मुख्यमंत्री की शक्ति, अधिकार, प्रभाव, प्रतिष्ठा, भूमिका को कुछ हद तक कम कर देती है। एक व्यक्ति को राज्य विधानसभा का सदस्य नहीं है, उसे छह महीने के लिए मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया जा सकता है और उस समय सीमा के भीतर उसे राज्य विधानसभा की सदस्यता ग्रहण करनी होगी। ऐसा न करने पर उसे मुख्यमंत्री पद का त्याग करना होता है। यानी कि कहने का मतलब यह है, भूपेंद्र भाई पटेल साहब अगर विधानसभा सदस्य ना होते तब भी ये मुख्यमंत्री बन जाते, लेकिन छह महीने के अंदर इन्हें मुख्यमंत्री बना रहना है। अगर आगे छह महीने के बाद भी, तो इन्हें विधानसभा का सदस्य बनना होता गुजरात से, ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और सीएम के कार्यकाल की अगर हम लोग बात करें तो मुख्यमंत्री का कार्यकाल निश्चित नहीं होता है, वह राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है, यानी कि जब तक उसे बहुमत मिला रहेगा तब तक तो वो पद पर बना ही रहेगा। जैसे ही बहुमत उससे दूर होगा उसे अपना इस्तीफा छोड़ना पड़ेगा, या या फिर आप देखिए नहीं छोड़ेगा तो राज्यपाल बर्खास्त कर देगा। अगर वो विश्वास मत खो देता है तो उसे त्याग पत्र देना होगा, और फिर भी अगर त्याग पत्र नहीं देता है तो राज्यपाल उसे क्या कर देगा, बर्खास्त कर देगा। अगर देखिए मुख्यमंत्री की अगर हम लोग शक्तियों की बात करें ना, तो आप देखेंगे कि मंत्रिपरिषद के संबंध में राज्यपाल केवल उन्हीं व्यक्तियों को मंत्री के रूप में नियुक्त करता है जिनकी सिफारिश मुख्यमंत्री के द्वारा की जाती है। राज्यपाल इतना ताकतवर नहीं है किसी भी व्यक्ति को मंत्री बना दे। मुख्यमंत्री साहब जिसकी सिफारिश करेंगे इस व्यक्ति को मंत्री बनाइए, उसी को बनाया जाएगा। वह मंत्रियों के बीच विभागों का आवंटन और फेरबदल करता है मुख्यमंत्री। वह मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देकर मंत्रिपरिषद का विघटन भी कर सकता है, क्योंकि मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद का प्रमुख होता है। राज्यपाल के संबंध में तो संविधान के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के तहत राज्यपाल और राज्य मंत्रिपरिषद के बीच मुख्यमंत्री एक कड़ी के रूप में काम करता है।
और मुख्यमंत्री के द्वारा महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग, राज्य चुनाव आयोग आदि के अध्यक्ष सदस्यों जैसे महत्वपूर्ण अधिकारियों की नियुक्ति के संबंध में राज्यपाल को सलाह दी जाती है। मुख्यमंत्री इनकी नियुक्ति नहीं करता है, राज्यपाल नियुक्ति करता है, लेकिन मुख्यमंत्री सलाह देता है, ठीक है। राज्य विधानमंडल की बात करें तो आप देखेंगे कि सभी नीतियों की घोषणा उसके द्वारा सदन के पटल पर की जाती है। वह राज्यपाल को विधानसभा भंग करने की सिफारिश भी कर सकता है। कौन? मुख्यमंत्री। अन्य कार्यों में अगर आप देखें तो वह राज्य बोर्ड का अध्यक्ष होता है। वह संबंधित क्षेत्रीय परिषद के क्रमवार उपाध्यक्ष के रूप में काम करता है। एक समय में इसका कार्यकाल एक साल का होता है। वह अंतर्राज्य परिषद और नीति आयोग का सदस्य भी होता है। इन दोनों परिषदों की अध्यक्षता हमारे प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। नीति आयोग आपने देखा होगा, योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके आया था 2015 में। वह राज्य सरकार का मुख्य प्रवक्ता भी होता है। आपातकाल के दौरान राजनीतिक स्तर पर वह मुख्य प्रबंधक होता है। राज्य के एक नेता के रूप में वह लोगों के विभिन्न वर्गों से मिलता है, उनकी समस्याओं के बारे में ज्ञापन प्राप्त करता है। वह सेवाओं का राजनीतिक राजनीतिक प्रमुख भी होता है। तो ये कहानी है मुख्यमंत्री पद की और भूपेंद्र भाई पटेल की, ठीक है। मुझे लगता है कि अगर मुख्यमंत्री से संबंधित आपके दिमाग में कोई डाउट होगा तो सभी सवालों का जवाब मिल गया होगा। और इस तरह के पद के बारे में आपको मालूम होना चाहिए, इस तरह के व्यक्ति के बारे में भी अगर चर्चा में रहता है तो।